ईद को लेकर प्रशासन अलर्ट मोड में है, कोई विवाद ना हो उसका खासा ध्यान रखा जाएगा। पटना में जहां एक तरफ गांधी मैदान में करीब चालीस हजार लोगों के नमाज पढ़ने की व्यवस्था की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ प्रशासन भी एक्शन मोड में नजर आ रही है। आपको बता दें कि ईद को लेकर सोशल मीडिया पर भी विशेष नजर रखी जाएगी। अफवाह फैलाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। ईद के दौरान किसी प्रकार की अप्रिय कोई घटना ना हो, उसके मद्देनजर लगातार शांति समिति की बैठक भी जारी है। तो क्या कुछ प्रशासन की तैयारी है, आपको हम बताते हैं, क्योंकि हाल ही में रामनवमी के दौरान बिहार में हुई हिंसा को लेकर प्रशासन अभी भी सख्त है। रामनवमी के दौरान जैसी हिंसा हुई उसे दोहराया ना जाए, इसका खासा ध्यान रखा जाएगा। ईद के मौके पर चप्पा चप्पा पर पुलिस प्रशासन की पैनी नजर रहेगी। खबर में आगे बढ़े उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। रमजान का महीना अब अलविदा लेने वाला है, यानी कि अब ईद आने वाली है। साल भर के लंबे इंतजार के बाद ईद को लोग बेहतरीन तरह से सेलिब्रेट करना चाहते हैं, जिस एवज में बाजारों में भी आपको काफी ज्यादा भीड़ नजर आएगी। और सोशल मीडिया का जमाना है, ऐसे में सोशल मीडिया पर भी लोग तरह तरह की पोस्ट शेयर कर रहे हैं, ईद को लेकर काफी ज्यादा उत्साहित नजर आ रहे हैं। लेकिन इस दौरान पुलिस प्रशासन भी अपना काम कर रही है। मतलब ये है कि हाल ही में रामनवमी के दौरान बिहार में हुई हिंसा को अभी तक कोई भूल नहीं पाया है और यही वजह है कि पुलिस भी विशेष ध्यान सोशल मीडिया को लेकर जमीनी स्तर तक रख रही है। ईद के दौरान किसी भी प्रकार की कोई अप्रिय घटना ना हो, उस पर ध्यान रखने के लिए शांति समिति की बैठक भी लगातार जारी है। पदाधिकारियों के द्वारा पुलिस प्रशासन को ये निर्देश दिया जा रहा है कि कोई लापरवाही ऐसी ना हो जिसके कारण आपसी विवाद हो और विवाद इतना ज्यादा बढ़े कि त्यौहार का जो उत्साह है लोगों में वो खत्म हो जाए। उसको लेकर हाल ही में पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और एसएसपी राजीव मिश्रा ने भी आदेश दिया है कि जो भी ईद के मौके पर शांति भंग करने की कोशिश करेगा उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। असामाजिक तत्वों पर भी कड़ी निगरानी पुलिस के द्वारा रखी जा रही है। अफवाह फैलाने वालों को भी इस बार बख्शा नहीं जाएगा। वो सोशल मीडिया हो या फिर कोई छोटा मोटा गांव बाजार, हर जगह पुलिस की पैनी नजर है। विशेष ध्यान सोशल मीडिया की व्हाट्सएप से लेकर Facebook प्लेटफॉर्म पर पोस्ट किए जाने वाली चीजों पर पुलिस रखेगी ताकि अफवाह सोशल मीडिया के जरिए लोग ना फैलाए। साथ ही जो सोशल मीडिया ग्रुप्स बनाए जाते हैं उस पर भी पुलिस की नजर है। इस बार पुलिस काफी ज्यादा सख्त नजर आ रही है क्योंकि हाल ही में हुई हिंसा को लेकर पुलिस अभी भी एक्शन मोड में है। जिलाधिकारियों को अपने अपने क्षेत्र में शांति सुरक्षा बनाए रखने के लिए मुस्तैद भी किया जा रहा है। सुरक्षा व्यवस्था एकदम से टाइट है। आपको बता दें कि सार्वजनिक स्थानों पर ज्यादा भीड़ ना भाड़ ना हो, उसका भी खासा ध्यान पुलिस रखेगी। साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि गांधी मैदान में इस बार करीब चालीस हजार लोगों के नमाज पढ़ने की व्यवस्था की जा रही है। ईद नजदीक आते ही जोरों शोरों से तैयारियां शुरू हो गई हैं। अब क्या वो बाजार हो या फिर पटना का गांधी मैदान, एक साथ गांधी मैदान में चालीस हजार लोग इस बार नमाज पढ़ सकते हैं, उसका पूरा इंतजाम किया जा रहा है। इसके पहले करीब 25 से तीस हजार लोगों के नमाज पढ़ने का इंतजाम किया जाता था, लेकिन इस बार इस व्यवस्था में और भी ज्यादा वृद्धि की गई है, संख्या बढ़ा दी गई है। सुरक्षा व्यवस्थाओं पर भी ध्यान दिया जा रहा है कि कहीं भी किसी को कोई परेशानी ना हो, कोई विवाद उत्पन्न ना हो। गांधी मैदान की बाउंड्री के काफी करीब लोग बैठ पाएंगे। प्रशासन के द्वारा ये भी कोशिश की जा रही है कि जितने भी लोग नमाज पढ़ते हैं वो मैदान के अंदर ही नमाज पढ़ें, बाहर ना निकले। बाहर निकलने पर ट्रैफिक जैसी समस्या हो जाती है, जिससे आम लोगों को भी परेशानी होती है और जो नमाज पढ़ रहे होते हैं उन्हें भी दिक्कत होती है। बाकी आपको बता दें कि ईद की नमाज इस साल गांधी मैदान में सुबह साढ़े सात बजे से पढ़ी जाएगी। गांधी मैदान में हमेशा से ईद की नमाज सुबह आठ बजे से होने की परंपरा रही है, लेकिन इस बार काफी ज्यादा धूप और गर्मी को देखते हुए समय को कम किया गया है, समय में बदलाव हुआ है। साढ़े सात बजे से इस बार गांधी मैदान में लोग पहुंचने लगेंगे। वहीं दू-, वहीं दूसरी ओर अगर प्रशासन की तैयारी की बात करें तो वो भी हर जगह तैनात रहेगी। पुलिस की तैनाती चप्पे चप्पे में की जाएगी ताकि कोई भी विवाद उत्पन्न ना हो, किसी को कोई परेशानी ना हो, त्योहार को अच्छे तरीके से लोग मना सके। इसीलिए सोशल मीडिया से लेकर हर एक कोने कोने तक पुलिस की पैनी नजर है। बाकी अब इससे जुड़ी कोई नई जानकारी सामने आती है तो आपको हम बताएंगे। तब तक आप उस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं, इस खबर पर आपकी क्या कुछ प्रतिक्रियाएं हैं, कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। धन्यवाद।